वंदे मातरम स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ते हैं एक नया टॉपिक, आओ सीखें गिनती of third standard Hindi subject. इधर हम गिनती सीखेंगे एक से लेकर तीस तक की गिनती। फर्स्ट लाइन में लिख रखा है हिंदी के अंक, मीन्स नंबर लिख रखे हैं, और दूसरे लाइन में गिनती शब्दों में मतलब उनकी स्पेलिंग लिख रखी है। तो पहला हम पढ़ते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। रिपीट कर लेते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। ये एक से दस तक की गिनती है। अब हम पढ़ेंगे ग्यारह से बीस तक की गिनती। पहली लाइन में अंक लिख रखे हैं और दूसरे लाइन में शब्द मतलब स्पेलिंग लिख रखी है। स्टार्ट करते हैं हम। ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस। रिपीट कर लेंगे हम। ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं इक्कीस से लेकर तीस तक की गिनती।
इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस। रिपीट कर लेते हैं हम। इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस। तो ये हमने एक से लेकर तीस तक की गिनती और उसके शब्द पढ़ लिए हैं। तीस तक की गिनती में अंक और शब्द देखे हैं। अब कुछ एक्सरसाइज करते हैं इसके रिलेटेड। अंकों को शब्द में लिखो। अब आपको एज अ क्वेश्चन अंक दिए गए हैं, अंक मतलब नंबर्स दे रखे हैं, उनके आपके उनका आपको शब्द लिखना है, मतलब स्पेलिंग्स लिखनी है। तो ये क्या है, कौन सा है ये? बाईस। तो उसकी उसको शब्द में लिखेंगे कुछ इस तरह। सत्ताईस, तेरह, पाँच, दस, आठ, पंद्रह, ग्यारह, बीस, उनतीस, छब्बीस, उन्नीस, दो। तो इस तरीके की कुछ एक्सरसाइज हो सकती है। अंक में दे रखा है और उसको शब्दों में हमें लिखना है। थर्ड एक्सरसाइज आपकी रहेगी अंक लिखें। आपको यहाँ पे शब्द दिए जाएंगे और वो शब्द के हिसाब से आपको अंक लिखने हैं। अट्ठाईस, अट्ठारह, तीस, सत्रह, चौबीस, सत्ताईस, तेईस, छः, एक, नौ, इक्कीस, दस और लास्ट है बारह। तो हमने दो एक्सरसाइज देखी है और एक से लेकर तीस तक की गिनती में अंक और शब्द पढ़े हैं। यहाँ हमारा वीडियो एंड होता है। Hope so you understood it well. Learn well, stay safe, goodbye.